शाहरुख खान की मस्ट अवेटेड फिल्म jawan से दो बहुत बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है। जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए। बॉलीवुड के बादशाह कहे जाने वाले शाहरुख खान चार साल बाद पठान मूवी के साथ 2023 में कमबैक किए और इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस की सारी रिकॉर्डें तोड़ दी और इस मूवी ने टोटल 1000 करोड़ से भी ज़्यादा की कमाई कर ली थी। वहीं शाहरुख खान की 2023 में ही दो और अपकमिंग फिल्में आने वाली है, जिसमें jawan और एक डंकी है। बता दें कि jawan movie को एटली सर डायरेक्ट कर रहे हैं और इस मूवी में शाहरुख खान का डबल रोल देखने को मिलेगा और इस मूवी में नयनतारा और विजय सेतुपति भी नजर आने वाले हैं और इसके साथ ही दीपिका पादुकोण का स्पेशल कैमियो भी देखने को मिलेगा। इससे पहले इस मूवी के दो सॉन्ग रिलीज हो गए हैं और दोनों सॉन्ग को लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं। यह मूवी पहले 2 जून को रिलीज होने वाली थी, परंतु इसकी रिलीज डेट को एक्सटेंड करके 7 सितंबर 2023 को कर दिया गया, यानी कि यह मूवी 7 सितंबर को रिलीज की जाएगी। बात करें इस मूवी के दो बड़े अपडेट की, तो एक इसका एक मूवी के लेंथ से जुड़ी हुई है और दूसरा इस मूवी के बजट से जुड़ी हुई है। बता दें कि इस मूवी का टोटल लेंथ दो घंटा सैंतालीस मिनट की है। और बता दें कि बहुत दिनों से jawan movie के बजट को लेकर बहुत सारी कन्फ्यूजन चल रही थी। लोग कुछ कह रहे थे, इसे कुछ और न्यूज आ रही थी, कहीं पर कुछ और लिखी हुई थी, परंतु अब इस मूवी का ऑफिशियल बजट का डाटा सामने आ गया है। बता दें कि इस मूवी का टोटल बजट 300 करोड़ रहने वाली है, यानी कि शाहरुख खान की ज़िंदगी की यह सबसे ज़्यादा बजट वाली मूवी बनने जा रही है। इससे पहले हमने देखा था कि शाहरुख खान की पठान मूवी का बजट इनकी लाइफ के सबसे हाईएस्ट बजट में से एक था। बता दें कि पठान मूवी का टोटल बजट 225 करोड़ के आसपास का था। वहीं अब शाहरुख खान की jawan movie का बजट 300 करोड़ का पास पहुंच गया है, यानी कि मूवी बहुत हाई लेवल पर शूट की गई है। लोगों में इस मूवी के देखने के लिए बेचैनियां धीरे-धीरे बढ़ते ही जा रही है। इस मूवी से साउथ के बहुत सारे एक्टर इस मूवी में डेब्यूट करने वाले हैं, जैसे डायरेक्टर एटली सर भी इस मूवी में डेब्यूट करने वाले हैं और उसके बाद विजय सेतुपति, नयनतारा भी इस मूवी में बॉलीवुड में डेब्यूट करने वाले हैं। आपको क्या लगता है, 300 करोड़ के बजट के साथ यह मूवी बनी है तो क्या यह मूवी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर रहेगी या नहीं? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। मिलते हैं अगले किसी बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए। धन्यवाद।